वल गैज तो फाइनली एक डिब्यू के इस अपते का कोलिजन सो ओभर हो चुका है और गैज अगर आप लोगों ने अभी तक एक डिब्यू का आज वा कोलिजन सो नहीं देखा है तो गैज मैं आपको बता दू आज एक डिब्यू कोलिजन के ओपनिंग के ओपर ही सीम पंग अरीना में अराइब होते गें और गैज यहां पर एक डिब्यू कोलिजन के ओपनिंग के ओपर सीम पंग उनका प्रोमो कट करते गें जहां पर पंग के इस प्रोमो के अंदर समुआ जो के साथ उनके मेन इवन्ट को लेकर बात करते गें और गैज सीम पंग ये कहते गें कि CM Punk के पूरे करियर के अंदर CM Punk ने आज तक कभी भी Samoa जो को बीट नहीं किया है और गाइज इसे लिए आज कोलिजन के मेन इवेंट के ऊपर CM Punk और Samoa जो का मैश CM Punk के करियर का बिगेस चैलेंज होने वाला है बट गाइज इसके साथ साथ CM Punk के इस प्रोमो के अंदर CM Punk Owen Hart के Legacy को लिकर बात करते गए और गाइज यहाँ पर CM Punk यह कहते गए कि अगर Owen Hart ना होती तो गाइज साथ आज एगी डिब्यू के अंदर CM Punk समुआ जो रिकी स्टार्क और पावर हाउस हॉफ जैसे रसलर ना होती और गाइज यहाँ पर CM Punk यह कहते गए कि आज रिजाइना में AEW के कोलिजन्सों के उपर AEW के रसलर्स यह बताने वाले गए कि यह सभी Owen Hart की कितने रिस्पेट करते गए और इस तरीके से AEW कोलिजन्स के ओपनिंग के उपर CM Punk उनका Baby Face प्रोमो कट करते गए